Hello and welcome दोस्तों, आप सभी का Great Online Academy में बहुत बहुत स्वागत है। dfccil की एग्ज़ाम डेट्स आ चुकी हैं और सभी बच्चे लोग जो भी प्रिपरेशन किए हैं अब सभी लोग अपने टेस्ट की तरफ और टेस्ट में मार्क्स गेन करने की तरफ बढ़ रहे हैं। सभी बच्चे जो भी पढ़ रहे हैं वो रिवीजन अच्छे से कर रहे होंगे। इन सभी चीज़ों को हम लोग समझेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट लेक्चर होने वाला है, इसको आप लोग बिल्कुल ध्यान से देखिए। और अभी लेक्चर्स लंबे ही आएंगे क्योंकि एग्ज़ाम का टाइम बहुत कम बचा है, तो लेक्चर्स को आप लोग अच्छे से फॉलो करिए। अगर आपने अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज़ इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे द्वारा दी गई हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। चले तो पंचवर्षीय योजनाओं से अब हम लोग लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। लास्ट वीडियो में हम लोग ने बात की थी कि planned economy for India book किसने लिखी है। अब मैं दोबारा नहीं बताऊंगा, जो भी बच्चे इसका आंसर जानते हो कमेंट करके हमें बताएं कि आप लोग किस तरीके से पढ़ाई कर रहे हैं। तो नाइनटीन थर्टी फोर में planned economy for India book लिखी गई थी और उसके बाद नेशनल प्लानिंग कमेटी को बनाया गया था नाइनटीन थर्टी एट में। ये सभी बातें लास्ट वीडियो में हम लोग प्लानिंग कमीशन को समझते वक्त हम लोग ने समझी थी। तो जो प्लानिंग कमीशन है उसी ने ये सारी पंचवर्षीय योजनाएं जिसकी हम लोग बात कर रहे हैं उसको बनाया है। नाइनटीन थर्टी एट में जब नेशनल प्लानिंग कमेटी बनी तो नाइनटीन फोर्टी नाइन में नेशनल प्लानिंग कमेटी ने अपनी एक रिपोर्ट दी। नेशनल प्लानिंग कमेटी ने ये बताया कि जो हमको इंडिया के लिए प्लान्ड इकोनॉमी रखनी चाहिए वो यू एस एस आर के तरह पंचवर्षीय योजनाएं जो हैं उनको रखना चाहिए। तो जो फाइव ईयर प्लान का कॉन्सेप्ट है ये उठाया गया था यू एस एस आर से। आप सभी लोगों को पता है रशिया पहले यू एस एस आर था, सोवियत संघ, जो बाद में डिसॉल्व हो गया और पूरी तरीके से टूट गया। तो रसिया में उस वक्त जो स्टालिन थे नाइनटीन ट्वेंटी में, स्टालिन के बारे में सभी लोग जानते होंगे कि वो कितने खतरनाक और कितने लोगों को उन्होंने मरवाया है। तो रसिया के बहुत बड़े डिक्टेटर थे स्टालिन। तो उन्होंने रसिया में प्लान्ड इकोनॉमी का कॉन्सेप्ट दिया था और जो रशियन गवर्नमेंट थी उस वक्त उसका नेचर कम्युनिस्ट टाइप का था। आज भी रसिया जो है वो कम्युनिस्ट देश ही है और उस वक्त से ही कम्युनिज्म जो है वो रसिया में बहुत ही तेज़ी से फैल रहा था। और उस वक्त उनकी इकोनॉमी को संभालने के लिए स्टालिन ने पांच वर्षीय योजनाएं, ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है कि ये पंचवर्षीय योजनाएं किसने इन्वॉल्व किसने इवॉल्व किया है। तो रसिया में जो स्टालिन की गवर्नमेंट थी ये उन्हीं की उपज है। स्टालिन की गवर्नमेंट ने ही नाइनटीन ट्वेंटी में सबसे पहले पंचवर्षीय योजनाओं का कॉन्सेप्ट लाया था।
अब जब प्लानिंग कमेटी जो है हमारे देश की, इसने नाइनटीन फोर्टी नाइन में रिपोर्ट दी, तो नाइनटीन फोर्टी नाइन में प्लानिंग कमेटी ने कहा कि हमारे देश में भी रशिया के तरह ही एक पंचवर्षीय योजनाओं को लागू करना चाहिए। अब पंचवर्षीय योजनाओं को लागू करने के लिए हमारे देश में एक समस्या थी कि हमारा देश एक डेमोक्रेटिक देश है, डेमोक्रेटिक है, और जो रशिया है वो एक कम्युनिस्ट देश था। तो हमारे लोकतंत्र था और रशिया में कम्युनिज्म आज भी है। तो हम किसी कम्युनिस्ट देश के जो पंचवर्षीय योजनाएं हैं उसके कॉन्सेप्ट को अपने देश में कैसे लागू कर सकते हैं, तो प्लानिंग कमेटी ने इसका भी सॉल्यूशन दिया। प्लानिंग कमेटी ने ये कहा कि हमको अपने अप्रोच में कम्युनिज्म नहीं रखना है, हमको अपने अप्रोच में सोशलिज्म रखना है। जो कम्युनिज्म का सोशल सोशलिज्म जो है वो एक पार्ट है जहाँ पे सारी चीज़ें गवर्नमेंट कंट्रोल तो करती है कम्युनिज्म में, लेकिन वो कम्युनिज्म वो सोशलिस्ट कम्युनिज्म है कि नॉन सोशलिस्ट है, इस पे भी डिपेंड करता है। तो प्लानिंग कमेटी ने ये कहा कि सोशलिस्ट जो कम्युनिज्म है हमको उस कॉन्सेप्ट के हिसाब से हम लोगों के हित के लिए ही योजना बनाएं, इस हिसाब से हमको अपने प्लानिंग जो हमारी है देश की इकोनॉमिक प्लानिंग उसको करना चाहिए। तो ये कॉन्सेप्ट नाइनटीन फोर्टी नाइन में दिया गया। अब ऐसा नहीं है कि नाइनटीन थर्टी एट के बाद डायरेक्टली नाइनटीन फोर्टी नाइन में प्लानिंग कमीशन ने प्लानिंग कमेटी ने जो भी रिकमेंडेशन दिए उसके बीच में भारत में प्लान्ड इकोनॉमी के लिए कुछ भी नहीं हुआ। उसके बीच में भी बहुत सारी ऐसी जो रिकमेंडेशन है वो आई थी, बट उस वक्त जो हमारा देश है वो कम्प्लीटली आज़ाद नहीं हो पाया था, तो वो सारी चीज़ें लागू भी नहीं हो पाई। जैसे अगर हम लोग बात करें नाइनटीन फोर्टी फोर में एक बॉम्बे एक्शन प्लान आया था, या उसको बॉम्बे प्लान भी कहते हैं। तो जो हमारे देश के आठ बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट थे वो सभी लोग मिल के एक बॉम्बे प्लान लेके आए थे, जिसमें देश की इकोनॉमी को कैपिटलिस्ट टाइप से चलाने की बात की गई थी। जैसे अमेरिका में कैपिटलिस्ट इकोनॉमी है, तो सेम बॉम्बे प्लान भी टोटली कैपिटलिस्ट इकोनॉमी था, जिसमें गवर्नमेंट का इंटरवेंशन वो लोग नहीं चाहते थे। बट इस प्लान को कम्प्लीटली फेल माना गया, लोग इसको एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि अगर हम लोग देश में कैपिटलिज्म ला देंगे जब देश में गरीबी हो तो वो प्लान कभी भी सक्सेसफुल नहीं होगा, और सिर्फ जो लोग पैसे वाले हैं वही लोग पैसा बना पाएंगे और जो नॉर्मल लोग हैं उनके पास पैसा कभी नहीं आ पाएगा। इसलिए इस प्लान को एक्सेप्ट नहीं किया गया। फिर इसके बाद एक गांधीयन प्लान भी आया। गांधीयन प्लान जो है वो सोशलिस्ट प्लान था। सोशलिस्ट प्लान जिस तरीके से गांधीयन प्लान एक सोशलिस्ट प्लान था, सेम उसी कॉन्सेप्ट पे प्लानिंग कमेटी जो है उसने भी पंचवर्षीय योजनाओं को सोशलिस्ट रखने की सलाह दी। अब देखिए, अब जो हमारी प्लानिंग कमेटी है उसने एक प्लानिंग कमीशन को बनाया नाइनटीन फिफ्टी में। नाइनटीन फिफ्टी में प्लानिंग कमीशन बनाया गया और नाइनटीन फिफ्टी टू में नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल बनाई गई है। तो ये दोनों फैक्ट भी लास्ट वीडियो में मैंने आपको बिल्कुल अच्छे से बताया है। ये सभी बातें इसलिए बताई हैं ताकि इस वीडियो में जब मैं पंचवर्षीय योजनाएं आपको समझाऊं तो उन सभी बातों का रेफरेंस आप लोग ले सकें। तो नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल और प्लानिंग कमीशन, ये दोनों जो नाइनटीन फोर्टी नाइन की रिपोर्ट थी प्लानिंग कमेटी की, उसके रिकमेंडेशन से आया है। तो ये भी एस एस सी का क्वेश्चन है, एग्जाम में ये क्वेश्चन भी आ सकता है, आप लोग इस बात को ध्यान रखिएगा। तो इससे जो है सबसे पहला हमारे देश में फर्स्ट जो फाइव ईयर प्लान है उसको लागू करने के लिए एक अप्रैल नाइनटीन फिफ्टी वन से उसको लागू किया गया फर्स्ट फाइव ईयर प्लान को। और उसको पेश जो है पार्लियामेंट में किसने किया था, ये भी क्वेश्चन आता है। तो जवाहरलाल नेहरू जी ने फर्स्ट फाइव ईयर प्लान को पार्लियामेंट में पेश किया था। फर्स्ट फाइव ईयर प्लान जो है वो एक अप्रैल नाइनटीन फिफ्टी वन से एक अप्रैल नाइनटीन फिफ्टी सिक्स तक रखा गया। मतलब टोटल जो है हमारे एक अप्रैल इक्यावन से लेकर छप्पन, तो टोटल हमारे कितने साल होते हैं, पांच साल। तो पहले पांच साल के लिए जो हमारा पहला मॉडल रखा गया वो रखा गया हैरो डोमर मॉडल। ये एक एक क्वेश्चन एग्जाम्स में आते हैं कि पहला जो फर्स्ट फाइव ईयर प्लान था वो किस पे बेस्ड था, तो वो हैरो डोमर मॉडल पे बेस्ड था। और इसकी खासियत क्या थी, इसमें लगभग दो हज़ार करोड़ रुपए रखे गए थे। जो हमारे देश की इकोनॉमी थी वो लगभग दो हज़ार करोड़ रुपए अलॉट की थी देश के पहले जो हमारा सबसे पहला फाइव ईयर प्लान था उसमें खर्च करने के लिए। तो उस दो हज़ार करोड़ में से लगभग वन थर्ड जो पैसा है वो एग्रीकल्चर के डेवलपमेंट, जो एग्रीकल्चर का एरिया था, जो हमारे देश में हम जब आज़ाद हुए थे तो भारत कृषि प्रधान देश तब भी था और आज भी कृषि प्रधान देश ही है। तो भारत उस वक्त कृषि प्रधान देश था, इसलिए सबसे पहली जो इच्छा जाहिर की गई कि हम अपने कृषि का जो सेक्टर है उसको मजबूत कर सकें, ताकि देश में लोगों को सबसे पहले खाने की कमी ना पड़े और देश में जितनी भी भूखमरी है उसको मिटाया जा सके, और जो मिनिमम लेवल ऑफ एम्प्लॉयमेंट है उसको हम लोग कैसे जनरेट कर सकते हैं। तो इसीलिए वन थर्ड जो एक्सपेंडिचर है वो एग्रीकल्चर पे किया गया था। और इसी के साथ साथ reproductive and child health programme, मतलब जो भी शिशु हैं और जिनका जन्म होता है हमारे देश में, उनका जो जीने के रेट है, मतलब जो मॉर्टेलिटी रेट है वो अच्छी हो। और इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट भारत की उस वक्त बहुत ही ख़राब थी, उसको सुधार करने के लिए और उनको कोई बीमारियां ना हो, वैक्सीनेशन से रिलेटेड जितने प्रोग्राम्स थे वो फर्स्ट फाइव ईयर प्लान में ही रखे गए थे। और जो थर्ड प्रोग्राम रखा गया था वो था कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम।
कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम जैसे कि गांव में अलग अलग स्कूल खोले गए, अलग अलग हॉस्पिटल खोले जा रहे थे, ताकि जो गांव के लोग हैं वो गांव में अच्छे से रह सकें, उनको शिक्षा मिल सके, उनको जो भी मेडिसिन है ये सारी चीज़ें मिल सकें। इस तरह की व्यवस्था नाइनटीन फिफ्टी टू में जो कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम आया था उससे की गई थी। अब देखिए फर्स्ट फाइव ईयर प्लान में एक क्वेश्चन बहुत बार आता है कि first five year plan successful था कि नहीं। तो देखिए जो टारगेट इसमें रखा गया था जी डी पी का वो था टू पॉइंट वन परसेंट और जो इंडिया ने अचीव किया था वो था थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट। तो टू पॉइंट वन परसेंट रखा गया, मतलब पासिंग मार्क्स से बहुत ही ज़्यादा नंबर हमारा जो बच्चा है वो लेके आया। तो इस वक्त क्या हो गया, हमारे इंडिया की बल्ले बल्ले हो गई, इंडिया का पूरे विश्व में नाम होने लगा कि India is growing at a faster pace. Bharat जो है एक उभरती हुई अर्थव्यवस्था है। नाइनटीन फिफ्टी फाइव में ही भारत को उभरती हुई अर्थव्यवस्था मतलब कि डेवलपिंग कंट्री का जो खिताब है वो मिल गया था। फर्स्ट फाइव ईयर प्लान में जो ग्रोथ रेट इंडिया ने किया था जिस तरीके का, उसके कारण भारत को एक इमर्जिंग इकोनॉमी की तरह उसी वक्त से देखा जा रहा था। और जो सबसे पहले जो हमने जो जवाहरलाल नेहरू जी थे, इनका जो विजन था, इन्होंने सबसे ज़्यादा जो पैसा खर्च किया था वो एजुकेशन पे, एग्रीकल्चर पे, प्लस डैम कंस्ट्रक्शन पे। डैम बनाना सबसे ज़्यादा जरूरी था क्योंकि एक तरफ एग्रीकल्चर में अगर हम लोग लोगों को खाना देंगे तो दूसरी जगह डैम बना के हम उनको बिजली और पानी हर चीज़ें इरिगेशन के लिए हम उनको प्रोवाइड करा सकते हैं। इसी तरह क्वेश्चन जो आते हैं इसमें सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन आता है वो आता है कि जो पांच आई I T हैं वो फर्स्ट फाइव ईयर प्लान में बने थे, इस बात को भी ध्यान रखना है। और इसके साथ हीराकुड डैम, भाखड़ा नांगल डैम और दामोदर वैली प्रोजेक्ट, ये सभी चीज़ें फर्स्ट जो हमारा फाइव ईयर प्लान है उसमें बनाई गई थी। इसको आप लोग अच्छे से याद रखिएगा। डैम कंस्ट्रक्शन, हीराकुड डैम जो है, भाखड़ा नांगल डैम, दामोदर वैली प्रोजेक्ट और पांच आई I T, ये फर्स्ट फाइव ईयर प्लान के की फीचर हैं। इसी तरह का हम लोग सेकंड फाइव ईयर प्लान की बात करें तो ये नाइनटीन फिफ्टी सिक्स से लेकर इकसठ तक चला था। नाइनटीन फिफ्टी सिक्स से लेकर इकसठ तक ये प्लान चला था और ये बेस था पीसी महालानोबिस। पीसी महालानोबिस ये इकोनॉमिक्स के प्रोफेसर थे, इन्होंने इस प्लान को बनाया था और इन्होंने कहा कि भारत अगर चाहता है जो भी पैसा पिछले बार उसने एग्रीकल्चर पर लगाया, एजुकेशन सेक्टर में लगाना चाहता है, तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट करना चाहिए। अब रेवेन्यू कैसे जनरेट होगा? जब ज़्यादा से ज़्यादा लोग एम्प्लॉयड होंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पैसा आएगा। तो भारत में जो सोशल कंपनीज हैं, जो हम लोग देखते हैं पी एस यूज वगैरह और जितनी भी गवर्नमेंट की कंपनीज हैं, मैक्सिमम गवर्नमेंट कंपनीज को सेकेंड फाइव ईयर प्लान में ही बनाया गया है। कई बार जब आपको पी एस यू से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं तो पी एस यूज का इस्टेब्लिशमेंट आगे हुआ है, नवरत्न मिनी रत्न कंपनी, उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। लेकिन उसके पहले की जो भी हमारी गवर्नमेंट कंपनियां हैं, जो जैसे कि हम हम लोग अगर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की बात करें तो state bank of India nineteen fifty five में नेशनलाइज हुआ था और सेकेंड फाइव ईयर प्लान में हम लोग नाइनटीन फिफ्टी सिक्स से पढ़ रहे हैं। तो अगर आपसे क्वेश्चन आता है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया किस फाइव ईयर प्लान में बना था, तो फर्स्ट फाइव ईयर प्लान में। और अगर सेकेंड फाइव ईयर प्लान में हम लोग बात करें तो इसमें एक क्वेश्चन आप लोग ये भी याद रखिए कि जो डेसिमल सिस्टम ऑफ इकोनॉमी है इसको भी सेकेंड फाइव ईयर प्लान में बनाया गया है। डेसिमल सिस्टम ऑफ हमारे जो मॉनेटरी वैल्यू हमारी डेसिमल सिस्टम पे है, इस चीज को अपनाया गया था सेकेंड फाइव ईयर प्लान में। और मैक्सिमम जो हमारी गवर्नमेंट कंपनीज है, जैसे कि आप देख सकते हैं की फीचर्स में, जैसे कि भिलाई का जो हमारा प्लांट है भिलाई स्टील प्लांट, दुर्गापुर का स्टील प्लांट और राउरकेला का स्टील प्लांट, ये सभी चीजें बनाई गई थी सेकेंड फाइव ईयर प्लान में। अब क्वेश्चन ये भी आता है कि जो भिलाई का स्टील प्लांट है वो किसकी मदद से बना था, तो भिलाई का स्टील प्लांट रसिया की मदद से बना था, यू एस एस आर के। दुर्गापुर का बना था यू के की मदद से, यानी कि इंग्लैंड जो कंट्री है उसने हेल्प की थी। और यू के जो है वो पूरा आप सभी लोग जानते हैं यू के क्या है, यू ए ई क्या है, यू एस क्या है, तो इसके बारे में मुझे बताने की जरूरत नहीं है। तो यू के की मदद से दुर्गापुर का प्लांट बना था। और राउरकेला का जो प्लांट है इसके बारे में इसमें नहीं लिखा हुआ, राउरकेला का जो प्लांट है वो जर्मनी की मदद से बना था, इसको भी आप लोग याद रखिएगा। सो भिलाई, दुर्गापुर, राउरकेला, इस पे एग्जाम्स में क्वेश्चन आते हैं। प्लस जो टारगेट ग्रोथ है और जो अचीव ग्रोथ है इसको भी हम लोग डिस्कस करते हैं। तो देखिए सेकंड फाइव ईयर प्लान में क्या हुआ कि इंडस्ट्रीज पे बहुत ज़्यादा खर्चा करना पड़ा, उनके इस्टेब्लिशमेंट में ही इतना खर्चा करना पड़ा उनको इस्टेब्लिश करने में ही कि हम उससे जो रेवेन्यू कमाने वाले थे उस पाँच साल में नहीं कमा पाए, बहुत ज़्यादा टाइम लगा। और जब भी कहीं इंडस्ट्रीज बनती हैं तो सभी लोगों को पता होगा करप्शन बहुत ज़्यादा होता है। इंडस्ट्रीज़ के डेवलपमेंट में बहुत सारी कंपनियों को कॉन्ट्रैक्ट दिया जाता है, बहुत ही लोकल कंपनियों को भी कॉन्ट्रैक्ट दिया जाता है, तो करप्शन भी बहुत देखने को मिलता है। तो सेकेंड फाइव ईयर प्लान में इंडिया में करप्शन बहुत ज़्यादा देखने को मिला था, इसलिए जितना टारगेट रखा गया था उससे थोड़ी कम ग्रोथ, क्योंकि इंडिया फास्टर पेस पे ग्रो कर रहा था, बट करप्शन और बहुत सारे रीजन जो हमें हाई हैवी इन्वेस्टमेंट करना पड़ा, इसके वजह से थोड़ा कम ग्रोथ फोर पॉइंट फाइव की जगह हमको फोर पॉइंट टू देखने को मिला। देखिए फिर आया थर्ड प्लान नाइनटीन सिक्सटी वन से नाइनटीन सिक्सटी सिक्स तक। नाइनटीन फिफ्टी वन से नाइनटीन सिक्सटी वन तक दो प्लान हमारे खत्म हो गए। फिर जो तीसरा प्लान है वो नाइनटीन सिक्सटी वन से नाइनटीन सिक्सटी सिक्स तक चला। ये गदगिल योजना, इसका जो मॉडल था वो था गदगिल योजना।
इसमें जो एम रखा गया वो हमारे कंट्री को सेल्फ रिलायंट बनाने के लिए, मतलब हमारे कंट्री में मैक्सिमम जो प्रोडक्शन है, मैन्युफैक्चरिंग जो है उसको किया जा सके और ज़्यादा से ज़्यादा जो है भारत आत्मनिर्भरता या अपनी जो हमारी इकोनॉमी अर्थव्यवस्था वो खुद ब खुद चलती जाए, उसमें कोई रुकावट ऐसी ना पैदा हो। ऐसा तभी किया जा सकता है जब किसी भी कंट्री का एक्सपोर्ट बढ़ाया जाए। तो भारत में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को या मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री पे बल दिया गया। इस वक्त जो है एग्रीकल्चर और इंडस्ट्रियलाइजेशन दोनों को एक साथ लेके चला गया। इसमें किसी एक सेक्टर पे ज़्यादा ध्यान नहीं दिए, दोनों सेक्टर को एक साथ लेके चला गया इसमें। और इसमें जो टारगेट रखा गया था फाइव पॉइंट सिक्स परसेंट का, वो अचीव नहीं हो पाया, जस्ट इसका आधा। ये भी एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि ऐसा कौन सा फाइव ईयर प्लान था जिसमें जो हमारा अचीव्ड ग्रोथ रेट था वो just half of the target था। तो उसका आंसर होता है थर्ड, जस्ट आधा टारगेट जिसमें हम लोग अचीव किए थे वो था हमारा थर्ड प्लान। क्यों ऐसा हुआ था? देखिए नाइनटीन सिक्सटी टू में इंडो चाइना वॉर हो गया। इंडो चाइना वॉर में हमारा हैवी लॉस हुआ, बहुत सारे हमारे आर्मी को जो चीज़ें कम पड़ रही थी वो खरीद के देनी पड़ी इंस्टेंटली। उसके बाद भी हम लोग युद्ध को हार गए। और सेम इसी तरह नाइनटीन सिक्सटी फाइव में जब पाकिस्तान से युद्ध हुआ तो पाकिस्तान को तो हम लोग ने धूल चटा दी, बट चाइना को हम लोग धूल नहीं चटा पाए थे। तो इसकी वजह से जो भी लॉस हुआ, और लाल बहादुर शास्त्री ने इस वक्त नारा दिया था जय जवान जय किसान। जय जवान जय किसान का जो नारा है ये कहाँ से आता है? थर्ड प्लान में। देखिए अमेरिका से एक ट्रीटी साइन की गई थी P L four eighty wheat crop के लिए। P L four eighty wheat crop जो है ये अमेरिका भारत को दे रहा था। इससे जो है भारत में जो गेहूं की कमी थी, जो गेहूं का उपज नहीं हो पा रही थी, उसमें बहुत ज़्यादा सहायता मिल रही थी। बट जब लाल बहादुर शास्त्री प्रधानमंत्री बने तो जब हमने पाकिस्तान को हरा दिया नाइनटीन सिक्सटी फाइव में, जब अमेरिका इससे नाराज़ हो गया तो अमेरिका ने कहा कि हम भारत को P L four eighty wheat crop नहीं देंगे। तो आप सभी लोग को याद होगा कि लाल बहादुर शास्त्री जी के बारे में एक बहुत ही चर्चित जो कहानी है वो है कि उन्होंने जब देश से एक दिन भूखा रहने के लिए कहा था, हफ्ते में हफ्ते में एक दिन सभी लोग को व्रत रखना है या उपवास रखना है, तो पूरा देश उनके साथ खड़ा हो गया था। तो ये किस चीज़ के लिए किया गया था? ये जब अमेरिका ने P L four eighty wheat crop को देने से मना कर दिया, जिसका हम लोग इंपोर्ट करते थे, भारत के पास पैसा ही नहीं बचा था P L four eighty wheat crop और मंगाने के लिए। तो हम लोग अपने इंपोर्ट को कम करना चाहते थे और पी एल फोर एट्टी अगर हम लोग एक दिन उपवास रखते तो हम लोग को पूरे भारत में P L four eighty import करने की ज़रूरत नहीं पड़ती।
तो लाल बहादुर शास्त्री जी ने एक इमोशनल जो है वो अपील की लोगों से, और इसके मदद से पी एल फोर एटी की जो डिपेंडेंसी है अमेरिका पे वो ख़त्म हो गई। तो ये क्वेश्चन कई बार आता है थर्ड प्लान से रिलेटेड कि जो पी एल फोर एटी है इसका जो अपील है वो किस प्राइम मिनिस्टर ने की थी इसका इंपोर्ट बंद करने के लिए। तो आप लोगों को याद रखना है लाल बहादुर शास्त्री जी ने ये अपील की थी, और इसके साथ जब इस अपील के साथ पी एल फोर एट्टी का जो हमारा प्रोडक्शन है और उसकी जो हम लोग जो भी हम लोग स्टॉक मंगा रहे थे लोगों के खाने के लिए, वो सारी चीज़ों को बंद करने के बाद भारत में ये चीज़ रियलाइज़ की गई कि अब हम लोग को भारत में ही ज़्यादा से ज़्यादा उपज करनी चाहिए, हमारा वीट का जो प्रोडक्शन है वो बढ़ना चाहिए, नहीं तो भारत भूखमरी से ही मर जाएगा। आज के समय में जो राशन कार्ड वगैरह मिलता है जिससे राशन दिया जाता है, तो भारत आज एक ऐसे समय में पहुंच गया है जिसमें भारत अपने लोगों को एक साल तक राशन दे सकता है। तो ये जो एक साल का हमारे पास स्टॉक है जो Food Corporation of India maintain करता है, आज इंडिया यहाँ तक कैसे पहुँचा है? तो ये पहुँचा है थर्ड ईयर में। थर्ड जो हमारा प्लान है इसमें ग्रीन रेवोल्यूशन का इंट्रोडक्शन हुआ था, और जो एम एस स्वामीनाथन थे वो ग्रीन रेवोल्यूशन के हेड हैं इंडिया में। अगर वर्ल्ड में क्वेश्चन आता है कि वर्ल्ड में ग्रीन रेवोल्यूशन का हेड कौन है, तो वो है नॉर्मन बोरलॉग। और अगर इंडिया में क्वेश्चन आता है तो इंडिया के हैं एम एस स्वामीनाथन। इन दोनों फैक्ट को आप लोग याद रखिए ग्रीन रेवोल्यूशन से रिलेटेड। और ग्रीन रेवोल्यूशन का introduction third phase third plan में हुआ हमारे, और जो हमारा नीचे प्लान हॉलीडे है जो थर्ड प्लान के बाद आया, जिसमें तीन ईयरली प्लान्स को लाया गया, नाइनटीन सिक्सटी सिक्स से सिक्सटी सेवन, फिर सिक्सटी सेवन से सिक्सटी एट और सिक्सटी एट से सिक्सटी नाइन। इसमें मुख्यतः इन बातों पे ध्यान दिया गया कि हमारे देश में जो भूखमरी है वो पूरी तरीके से ख़त्म की जा सके। जब तक हम अपने देश के लोगों को अनाज ही नहीं दे पाएंगे तो फिर हम लोग क्या गरीबी की बात करेंगे, क्या बेरोजगारी की बात करेंगे और क्या किसी भी विकास की बात करेंगे। तो प्लान हॉलीडे कंप्लीटली एक ऐसा जो हमारा ईयरली जो प्लान चल रहा था, तीन ईयरली प्लान चल रहे थे, इसका एम बस इतना ही था कि देश से भूखमरी को मिटाया जा सके। भारत के पास उस वक्त इतना पैसा नहीं बचा था कि वो किसी और प्लान को लेके आ पाए, किसी और फाइव ईयर प्लान को लेके आ पाए। सबसे ज़्यादा उस वक्त जो फोकस करना था वो भूखमरी को मिटाने के लिए करना था। तो इस वक्त सबसे ज़्यादा ध्यान दिया गया agriculture production of wheat and rice. Green revolution के तहत इस काम को किया गया। पंजाब और हरियाणा में सबसे ज़्यादा इस चीज़ का जो रिसर्च है और इस चीज़ के लिए जितनी भी जो हम लोग को बैकबोन तैयार करनी थी ग्रीन रेवोल्यूशन के लिए, वो पंजाब और हरियाणा से तैयार की गई। प्लान हॉलीडे में ही इस काम को किया गया। और एक क्वेश्चन और आता है कि हमारी जो डेवोल्यूशन ऑफ करेंसी हुई थी, छत्तीस परसेंट से हमने अपने करेंसी के वैल्यू को कम किया था, ये कब हुआ था? तो ये इसी वक्त हुआ था नाइनटीन सिक्सटी सिक्स से नाइनटीन सिक्सटी नाइन तक। इस वक्त दोबारा से अमेरिका से खाने का सामान मंगाया जाने लगा। दोबारा से जो P L four eighty crop है जिसके लिए इंपोर्ट बंद किया गया था ग्रीन रेवोल्यूशन चालू होने के पहले, उसको दोबारा से मंगाना स्टार्ट किया गया, क्योंकि भुखमरी एकाएक हम लोग दूर नहीं कर सकते थे। तो अमेरिका ने उस वक्त कंडीशन रखी थी कि आप डेवोल्यूशन ऑफ करेंसी कीजिए, हम लोग आपको P L four eighty wheat crop देंगे। तो इस वक्त जो प्लान हॉलीडे है इसी वक्त डेवोल्यूशन ऑफ करेंसी की गई थी। चले अब बात करते हैं फोर्थ और फिफ्थ प्लान की। फोर्थ प्लान जैसे कि नाइनटीन सिक्सटी नाइन से नाइनटीन सेवेंटी फोर तक आया था और इसको अशोक रुद्र मने अशोक रुद्र मने मॉडल कहते हैं। और इसमें सबसे ज़्यादा ध्यान दिया गया था एग्रीकल्चर के ग्रोथ पे और जो जिस एरिया में हमारा सूखा पड़ता है उसको कैसे हम लोग उपजाऊ बना सकें। Drought prone area programme nineteen seventy three और सेवेंटी फोर में लाया गया था। इसी तरह इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विस लाई गई थी। किस तरीके से हमारे देश के जो बच्चे हैं, जो हमारी अपकमिंग जनरेशन है, उसका विकास किया जा सकता है। इस मॉडल को नाइनटीन सेवेंटी फाइव में जब इमरजेंसी लगी थी तब चालू किया गया था। और इसके जो अचीवमेंट्स हैं, इंदिरा गांधी इस वक्त प्राइम मिनिस्टर बनी थी, तो इंदिरा गांधी ने किसानों पर बहुत ध्यान दिया और इस तरह के मॉडल को लाया। और इसमें जो अचीवमेंट्स हम लोग अगर देखें तो टारगेट रखा गया था फाइव पॉइंट सेवन परसेंट का और अचीव हुआ थ्री पॉइंट थ्री परसेंट। तो ये भी प्लान सेम जैसे कि हमारा थर्ड प्लान फेल हुआ था, उसके बाद जो हमारा प्लान हॉलीडे आया उसमें ग्रीन रेवोल्यूशन की जो हमारी टोटल जो बेस है उसको बनाया गया। फिर क्या हुआ कि उसी तरीके से फोर्थ प्लान भी हमारा फेल हो गया। जैसा थर्ड प्लान हमारा कंप्लीटली फेलियर था, फोर्थ प्लान भी हमारा कंप्लीट फेलियर था। ऐसा क्यों हुआ कि देश में अभी तक भूखमरी की समस्या नहीं गई थी। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है कि जो ग्रीन रेवोल्यूशन है उसका जो मेन जो इम्प्लीमेंटेशन है पूरे भारत पे वो किस प्लान में हुआ था? तो वो हुआ था फोर्थ प्लान में। थर्ड प्लान में इंट्रोडक्शन, प्लान हॉलीडे में उसका बेस तैयार किया गया और फोर्थ प्लान में कंप्लीट जो पूरे भारत में उसको इम्प्लीमेंट किया गया है वो फोर्थ प्लान में किया गया है। तो इस बात को बिल्कुल ध्यान से सुन लीजिए, कई सारे कंफ्यूजिंग क्वेश्चन इसमें आते हैं। फिर एक की फीचर इसका है कि रीजनल प्लानिंग पे ज़्यादा ध्यान दिया गया सेक्टोरल प्लानिंग पे। जैसे कि सेक्टोरल प्लानिंग हो गई एग्रीकल्चर और रीजनल प्लानिंग क्या हो गई, वीट और राइस के प्रोडक्शन पे ध्यान देना है। तो इस जो हमारा प्लान है यहाँ से रीजनल प्लानिंग की शुरुआत की गई। कोई भी जो इकोनॉमिक प्लानिंग है वो दो तरीके की होती है, एक रीजनल जिसमें किसी एक स्पेसिफिक एरिया पे ध्यान दिया जाता है या किसी एक खास प्लेस पे ध्यान दिया जाता है। दूसरी होती है सेक्टोरल या नेशनल प्लानिंग। सेक्टोरल में कंप्लीट सेक्टर पे ध्यान देते हैं या फिर कंप्लीट नेशन पे ध्यान देते हैं। तो इस बात को आप लोग याद रखिए, अमेरिका में रीजनल प्लानिंग को बहुत ज़्यादा इंप्लीमेंट किया गया था और भारत में चौथे प्लान से रीजनल प्लानिंग की शुरुआत हुई थी।
अब देखिए फिफ्थ प्लान में क्या हुआ। फिफ्थ प्लान में ही इंदिरा गांधी इमरजेंसी लगाई नाइनटीन सेवेंटी फाइव में। तो नाइनटीन सेवेंटी फोर से ये प्लान चलना चाहिए था नाइनटीन सेवेंटी नाइन तक, बट सभी लोग को पता है आगे चल के जनता पार्टी की सरकार आ गई थी। तो नाइनटीन सेवेंटी फोर से नाइनटीन सेवेंटी एट मतलब चार सालों तक ये जो हमारा फिफ्थ प्लान है वो चला था। इसी प्लान में गरीबी हटाओ का जो नारा है वो इंदिरा गांधी ने दिया था। इस प्लान को इनपुट आउटपुट मॉडल कहते हैं और ये प्लान हमारे थर्ड और फोर्थ प्लान के फेल होने के बाद जो फिफ्थ प्लान है वो सक्सेसफुल हुआ। चार पॉइंट चार परसेंट का टारगेट रखा गया और अचीव हुआ चार पॉइंट आठ परसेंट। तो चार पॉइंट आठ परसेंट अगर भारत अचीव किया था फिफ्थ प्लान में, और जिस वक्त गरीबी, भूखमरी के बाद गरीबी दूसरी बड़ी समस्या थी, उस वक्त बहुत ज़्यादा गरीबी थी, एकाएक गरीबी बहुत बढ़ गई थी, कोई भी एम्प्लॉयमेंट, कोई भी रोजगार की जो सुविधाएं भारत में उस वक्त नहीं आ पा रही थी। तो एकाएक इस तरह के प्लान को सक्सेसफुल करने का जो क्रेडिट है वो कंप्लीटली इंदिरा गांधी ने लिया था। बट इमरजेंसी, सभी लोगों को पता है इमरजेंसी भारत में क्यों लगाई गई, ये एक बहुत ही बड़ा जो बहस का मुद्दा है। आप सब लोग अगर कोई भी राय इसके बारे में देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं कि इमरजेंसी जो लगी थी हमारे भारत में वो अच्छी थी कि बुरी थी। तो इस पे आप लोग पॉलिटिकली आंसर मत दीजिएगा, लड़ के आंसर मत दीजिएगा, एक जेंटलमैन या किसी एक एजुकेटेड पर्सन की तरह आप लोग कमेंट कर सकते हैं अगर करना चाहते हैं तो। तो इसमें आप लोगों को ये ध्यान रखना है कि ये प्लान एक साल पहले ही टर्मिनेट कर दिया गया था क्योंकि हमारी सरकार चली गई थी। इंदिरा गांधी की नाइनटीन सेवेंटी एट में अचानक से इलेक्शन की घोषणा कर दी गई और इंदिरा गांधी इलेक्शन हार गई। तो ये भारत में पहली बार हुआ था जब फुल कॉन्फिडेंस में इंदिरा गांधी थी और उस वक्त वो इलेक्शन हार गई, जिस वक्त उनको बिल्कुल उम्मीद नहीं थी कि मैं इलेक्शन हारूंगी क्योंकि मैंने बहुत सारे अच्छे काम किए हैं। अब देखिए क्या हुआ, अब आया rolling plan. Indira Gandhi election हार गई, अब जनता पार्टी की सरकार आई। सभी लोगों को पता है मोरारजी देसाई प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए बहुत ज़्यादा उत्साहित थे और उनको जनता पार्टी ने प्राइम मिनिस्टर बनाया। तो मोरारजी देसाई की जो सरकार आई उन्होंने मॉडल अडॉप्ट जो किया वो ईयरली प्लान्स का किया। मतलब ये जो रोलिंग प्लान है ये प्लान हॉलीडे की तरह नहीं है, इसमें दो ईयरली प्लान्स आए थे और मोरारजी देसाई का ये मानना था कि फाइव ईयर प्लान लाने से अच्छा है कि हम एक एक साल का प्लान लाएं, अगर वो फेल भी होता है तो हम अगले साल उसमें सुधार कर सकते हैं। तो गुन्नार मिर्दाल गुन्नार मिर्दाल जो मॉडल है ये अडॉप्ट किया गया था और इसमें जो सबसे गरीब लोग हैं, जैसे गरीबी हटाओ का नारा दिया था इंदिरा गांधी ने, उन्हीं लोगों के इनकम को इंक्रीज करने की कोशिश की गई। आज भी आप लोग सुनते होंगे कि हम लोग गरीबी हटाएंगे, हम लोग किसानों की आय दुगनी करेंगे, तो क्या हुई है आज तक? ऐसा हुआ है? ये जितने भी प्लान्स आए हैं ऐसा हो पाया है क्या? तो मैं ऐसे पॉलिटिकली बात नहीं करना चाहता, बट ऐसा आप लोग एनालाइज करिए कि इस तरह की चीज़ें जो मॉडल्स है, क्या ये मॉडल्स लाना कितना सक्सेसफुल रहा है और इसमें क्या क्या कमियां हैं, आप लोग भी इसमें देखिए कि क्यों इस तरह के मॉडल सक्सेसफुल नहीं हो पाते हैं। तो रोलिंग प्लान में ऐसा कोई भी टारगेट और अचीव जो परसेंटेज है वो नहीं निकाला गया था। ये दो सालों के बाद जनता पार्टी की सरकार चली गई और दोबारा से जो हमारा सिक्स प्लान है उसमें इंदिरा गांधी आ गई। और नाइनटीन एटी से एटी फाइव में अगर हम लोग बात करें तो जो हमारा पुराना मॉडल था इनपुट आउटपुट मॉडल, जो इंदिरा गांधी ने अभी लास्ट जो हमारा मॉडल है फिफ्थ मॉडल, उसी को डेवलप्ड इनपुट आउटपुट मॉडल के तरह उसको हम दोबारा से इम्प्लीमेंट किया गया किया गया। सेम एग्रीकल्चर पे ध्यान दिया गया, सेम जो लोगों की भुखमरी है उसको दूर करने की कोशिश की गई और एग्रीकल्चर का विकास, ग्रीन रेवोल्यूशन का विकास दोबारा से किया गया, बहुत तेजी से किया गया। और इस वक्त क्या हुआ, गरीबी हटाओ जो पहले का नारा था उसको भी कोशिश की गई हटाने की गरीबी को, और नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट प्रोग्राम लाया गया नाइनटीन एटी में। और मैं आप लोग से क्वेश्चन पूछता हूँ, यहाँ तक हम लोग सिक्स प्लान तक पहुँच चुके हैं, आप लोगों को बताना है कि नाबार्ड किस प्लान में बना था और इसरो किस में बना था और डी आर डी ओ किस में बना था। सिक्स प्लान के अंडर जितनी भी चीज़ें हैं, बैंकों का नेशनलाइजेशन भी आपको बताना है किस प्लान में हुआ था, ये सभी चीज़ें आप लोग को कमेंट बॉक्स में बतानी है। ध्यान से आप लोग इन चीज़ों को समझिए, इससे बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। इस लेक्चर से रिलेटेड आपको अगर कोई भी डाउट भी होगा तो आप अगर इस लेक्चर को बार बार देखते हैं तो आपको वो सारी चीज़ें खुद समझ में आने लगेंगी। फाइव ईयर प्लान बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको जरा सा भी आप लोग स्किप करके मत देखिए। तो इसमें जो हुआ सिक्स प्लान की हम लोग अब बात कर रहे हैं, जो टारगेट रखा गया था वो फाइव पॉइंट टू रखा गया था और जो अचीव हुआ वो फाइव पॉइंट फोर अचीव हुआ। तो ये सक्सेस था, काफ़ी अच्छा सक्सेस था। जो हमारा लास्ट प्लान था फिफ्थ प्लान, वो भी सक्सेसफुल रहा। जैसे थर्ड और फोर्थ हमारा फेलियर था, उसी तरीके से फिफ्थ और सिक्स्थ हमारा सक्सेसफुल रहा। फर्स्ट प्लान भी हमारा सक्सेसफुल था, सेकंड हमारा मॉडरेटली सक्सेसफुल था, इसको भी हम लोग मॉडरेटली मॉडरेटली जो है सक्सेसफुल कह सकते हैं। बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल हमारा सिक्स्थ प्लान भी नहीं था। चलिए फिर आया seventh plan. Seventh plan nineteen eighty five से नाइनटीन नाइंटी तक चला। राजीव गांधी इस वक्त प्रधानमंत्री बन गए थे, तो राजीव गांधी के अंडर में सेवेंथ प्लान जो है हमारा काम कर रहा था और इसका मॉडल अपनाया गया था आर्किटेक्चरल वेज मॉडल।
इसमें क्या क्या काम किया गया? मॉडर्नाइजेशन, सभी लोगों को पता होगा कंप्यूटर वगैरह राजीव गांधी लेके आए थे भारत में, तो मॉडर्नाइजेशन पे इस प्लान में काम किया गया। और self reliance and social justice, waste land development programme, जो भी हमारी जमीन जो बिल्कुल वेस्ट पड़ी हुई है उसका हम लोग डेवलपमेंट कैसे कर सकते हैं, उसका उपयोग हम लोग कैसे कर सकते हैं और भारत कैसे आत्मनिर्भरता की तरफ बढ़ सकता है, इन सभी बातों पे इसमें ध्यान दिया गया। और इसमें टारगेट रखा गया था पाँच परसेंट का और अचीव हुआ फाइव पॉइंट नाइन परसेंट। तो ये एक तरीके से मोस्ट सक्सेसफुल प्लान हम लोग कह सकते हैं, जिसमें वन परसेंट का टोटल जो है वो डिफरेंस आया था अचीवमेंट में। हम लोग ने टारगेट रखा था फाइव का और हम लोग को अचीव हुआ फाइव पॉइंट नाइन। इसी वक्त जवाहर रोजगार योजना की शुरुआत की गई थी नाइनटीन एटी नाइन में। तो जवाहर रोजगार योजना और पी एम रोजगार योजना, इसमें आप लोग कंफ्यूज मत करेगा, पी एम रोजगार योजना भी आगे आएगी, तो जवाहर रोजगार योजना आप लोग याद रखिए नाइनटीन एटी नाइन में आया था। फिर सेवेंथ प्लान के बाद दोबारा से एनुअल प्लान आया। देखिए नाइनटीन नाइंटी में और नाइंटी टू के बीच में भारत में एक आर्थिक संकट आया। भारत का जो इंपोर्ट करने के लिए जो भी हम लोग को फॉरेक्स रिजर्व चाहिए वो कम्प्लीटली ख़त्म हो गया। तो भारत के पास ऐसी आर्थिक समस्या आ गई थी कि हमारे पास सिर्फ सोलह दिनों का जो है वो खाना जो है हम अपने देश को खिला सकते थे। तो इस वक्त जो हमारे मनमोहन सिंह हैं, उन्होंने वो उस वक्त वित्त मंत्री थे और जो नरसिम्हा राव जी हैं उनकी सरकार चल रही थी। तो राजीव गांधी जी के जाने के बाद जब नरसिम्हा राव की सरकार आई, राजीव गांधी का सभी लोगों को पता है असैसिनेशन हो गया था, उसके बाद पी वी नरसिम्हा राव जी को प्रधानमंत्री बनाया गया। तो इस वक्त क्या हुआ, भारत में आर्थिक संकट आया और मनमोहन सिंह हमारे वित्त मंत्री थे, उन्होंने भारत में जो एल पी जी की नीति है, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, इसको अपनाया था नाइनटीन नाइंटी वन में। तो अगर ये क्वेश्चन आता है कि जो एल पी जी की नीति है वो किस में अपनाई गई थी, तो वो एनुअल प्लान में अपनाई गई थी। इसको एनुअल प्लान इसलिए कहते हैं कि ये भी एक एक साल के लिए, दो साल के लिए आया था। जिस तरीके से तीन सालों के लिए हमारा प्लान हॉलीडे था एक एक साल के लिए, जिस तरीके से रोलिंग प्लान हमारा डेढ़ साल तक चला, दो साल तक नहीं चला था। तो क्वेश्चन ये भी आता है कि दो सालों तक हमारा कौन सा ऐसा प्लान है जो एक एक साल के लिए बनाया गया था। तो आप लोग को ध्यान रखना एनुअल प्लान। एनुअल प्लान का जो मेन फोकस था वो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन और सोशल ट्रांसफॉर्मेशन पे था। अब एम्प्लॉयमेंट जनरेशन इन दो सालों में हो नहीं पाया क्योंकि हमारे पास इतना ज़्यादा आर्थिक संकट था, बट इन दो सालों में जो नीतियां अपनाई गई वो अगले जो हम लोग आने वाले मॉडल्स पढ़ेंगे उसमें भारत में बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेशन हुआ। तो चलिए हम लोग देखते हैं अब हमारा एट्थ मॉडल।
चलिए अब देखते हैं एट्थ और नाइन्थ प्लान को। एट्थ प्लान आया था नाइनटीन नाइंटी टू से नाइनटीन नाइंटी सेवन तक। इसका मॉडल था जॉन डब्ल्यू मूलर। अब देखिए इस प्लान में जो ऑब्जेक्टिव रखा गया था वो था एम्प्लॉयमेंट एश्योरेंस स्कीम। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रोजगार दिया जा सके, क्योंकि भारत में जो आर्थिक संकट था वो बहुत ही ज़्यादा छाया हुआ था और भारत में बहुत ज़्यादा लोग बेरोजगार हो गए थे। तो इस वजह से एम्प्लॉयमेंट एश्योरेंस स्कीम लाई गई, जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा की जो नौ लोगों की नौकरियां हैं उनको बचाने की कोशिश की गई। और जो एल पी जी की नीति लाई थी, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, उसकी वजह से बहुत सारी कंपनियां भारत में आ गई। भारत में सैटेलाइट टी वी आ गया, भारत में मोबाइल फ़ोन आ गया, भारत में केबल ऑपरेटर्स आ गए, भारत में अलग अलग टी वी की कंपनियां आ गई, जो हमारा रेडियो वगैरह है वो अलग से बनने लगा, टी वी, फ्रिज और वॉशिंग मशीन, ये सारे जो प्रोडक्ट हैं, कलर टी वी, ये सारी चीज़ें जो है वो भारत में आने लगी। इसकी वजह से क्या हुआ, बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेशन हुआ। इसीलिए जो टारगेट रखा गया था इसमें फाइव पॉइंट सिक्स परसेंट का, इससे एक परसेंट ज़्यादा, एक परसेंट ज़्यादा मतलब सिक्स पॉइंट सिक्स परसेंट का हम लोग को ग्रोथ रेट देखने को मिला था, जितना उम्मीद भी नहीं की गई थी। तो ये बहुत ही ज़्यादा बल्ले बल्ले हो गई। एल पी जी की जो नीति है वो बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल मानी गई। और एट्थ प्लान के बाद से ही जो गवर्नमेंट है वो डिसेंट्रलाइजेशन, जो आज के समय में आप लोग देखते हैं कि गवर्नमेंट कंपनीज को बेचा जा रहा है। अभी अभी आप लोग ने नेशनल मोनेटाइजेशन जो पाइपलाइन है, नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन, इसके बारे में आप सभी लोगों ने सुना होगा कि किस तरीके से जो एसेट्स हैं गवर्नमेंट के उसको मोनेटाइज करके हम लोग को छः लाख करोड़ रुपए लगभग जुटाने हैं। तो ये जो टोटल पैसा है आज के समय में जो जुटाया जा रहा है, ये सब जो पहले के समय में कंपनियां बनी थी उसी से जुटाया जा रहा है। बट सेंट्रल जो गवर्नमेंट है जब तक अगर व्यापार को कंट्रोल करेगी तो व्यापार में ज़्यादा जो है वो ग्रोथ नहीं हो पाएगा। लोग जो है वो गवर्नमेंट पे निर्भर करेंगे और गवर्नमेंट की स्पीड से ही काम होता रहेगा। तो लोगों को रोजगार तो मिल जाता है, अच्छा स्टेबल रोजगार मिल जाता है, बट बाद में क्या होता है कि जब ग्रोथ ही नहीं होगा तो उनको इनकम में जो भी इनकम होती है वो उतनी ही मिलती है, गवर्नमेंट सैलरी सब हमेशा उतनी ही रहती है। बट तब भी जो इंडिया की मेंटेलिटी है, लोग गवर्नमेंट जॉब्स को ज़्यादा प्रेफर करते हैं। हम सभी लोग गवर्नमेंट जॉब्स की तैयारी इसीलिए करते हैं क्योंकि हम लोग को वहाँ पे स्टेबिलिटी मिलती है। dfccil की भी हम लोग तैयारी इसीलिए कर रहे हैं। सभी को पता है dfccil में भी धीरे धीरे डिसइन्वेस्टमेंट हो रहा है, बट ऐसा नहीं है कि आपकी जो जॉब है वो सिक्योर नहीं रहेगी। इन सभी बातों को आप लोग ध्यान रखा करिए। एक बार आप सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय बन गए तो आपकी जॉब सिक्योर रहेगी। अगर आप dfccil आपका बिक भी जाता है तो आपकी जो भी गवर्नमेंट कंपनी बचेगी वहां पे सभी लोगों को ट्रांसफर कर दिया जाएगा। इस तरह की चीज़ें होती हैं।
तो इसमें आप लोग ये बात ध्यान रखिए, पीएम रोजगार योजना एट्थ प्लान के अंदर आई थी नाइनटीन नाइंटी सेवन में, और नाइनटीन नाइंटी सेवन में मैक्सिमम जो कंपनीज थी उसमें डिसइन्वेस्टमेंट किया गया, मतलब उनको पीएसयू बना दिया गया। पहले फुल शेयर रहता था गवर्नमेंट का, फिर क्या हुआ कि इक्यावन परसेंट गवर्नमेंट रखने लगी और उनचास परसेंट प्राइवेट कंपनी को दे दी। तो इससे क्या हुआ, पीएसयू जो है वो भारत में बहुत सारे बन गए, जो मिनी रत्न कंपनियां हैं या नवरत्न कंपनियां, इन सभी का जो जन्म है वो पीएम जो रोजगार योजना है नाइनटीन नाइंटी सेवन की, इसी से हुआ था। इस बात को बिल्कुल आप लोग ध्यान रखें, मिनी रत्न नवरत्न कंपनियां एट्थ प्लान से आई थी। फिर नाइन्थ प्लान में क्या हुआ, ये नाइनटीन नाइंटी सेवन से दो हज़ार दो तक चला। अटल बिहारी वाजपेयी हमारे प्रधानमंत्री बन गए। तो अटल बिहारी वाजपेयी जिनको गुड गवर्नेंस डे मनाया जाता है पच्चीस दिसंबर को, तो ये एक सक्सेसफुल प्रधानमंत्री माने जाते हैं भारत के, जिनके पीरियड में वॉर होते हुए भी ऐसा ग्रोथ रेट अचीव किया गया जो कि मान के चलिए आप लोग कि बहुत ही खराब नहीं था। अगर नाइनटीन नाइंटी सेवन से हम लोग दो हज़ार दो के बीच में देखें तो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, ये सभी लोग को पता होगा, मोस्ट सक्सेसफुल, सबसे ज़्यादा जो रोड्स बनी है भारत में, गांव-गांव तक रोड को पहुंचाने का जो काम है वो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना से हुआ है। और दो हज़ार में इस स्कीम को लॉन्च किया गया था। स्वर्ण जयंती ग्राम सड़क योजना ये भी दो हज़ार में लॉन्च हुई थी। और food for food for work programme, जब आप लोग काम करेंगे तो आप लोग को खाना मिलेगा, इस तरह की स्कीम जो है वो दो हज़ार एक में लॉन्च की गई थी। तो ये सभी चीज़ें जो है आप लोग देखें कि कारगिल का युद्ध हुआ, कारगिल में भारत ने पाकिस्तान को बुरी तरीके हराया। तो उसके बाद से जो अटल बिहारी वाजपेयी न्यूक्लियर टेस्ट भी हम लोग ने इसमें किया, और हम लोग ने इंदिरा गांधी के टाइम पे भी जो हमारा फर्स्ट न्यूक्लियर टेस्ट है उसको किया था। तो इस तरीके की चीज़ों होने के बाद, बहुत सारे सैंक्शंस लगने के बाद भी भारत का ग्रोथ रेट बहुत कम नहीं रहा। टारगेट रखा गया था सिक्स पॉइंट फाइव का और अचीव हुआ फोर पॉइंट फाइव। तो ये मॉडल फेलियर मॉडल है, बट इस मॉडल को सबसे ज़्यादा माना जाता है। अगर वॉर्स के टाइम भी हम लोग ग्रोथ रेट इतना अचीव कर सकते हैं तो भारत की इकोनॉमी में इतना पोटेंशियल है कि हम लोग कभी भी जो अपने आप को फर्स्ट नंबर पे लेके जाना चाहते हैं हम लोग लेके जा सकते हैं, अगर गवर्नमेंट अच्छे तरीके से सभी चीज़ों को करे। एक बात आप लोग और ध्यान रखिए कि नाइन्थ प्लान में ही सबसे ज़्यादा कंपनियों कंपनियां जो थी उनका प्राइवेटाइजेशन किया गया था। बहुत सारी गवर्नमेंट जो पी एस यूज थे उनको बेच दिया गया, एकाएक बेच दिया गया। सत्तानवे में मिनी रत्न, नवरत्न, ये सब जो सेक्टर्स हैं, ये जो कैटेगरी है वो बनाए गए। उसके बाद जो हमारा आया सत्तानवे के बाद से प्राइवेटाइजेशन को और ज़्यादा बढ़ा दिया गया। कुछ में जो है वो गवर्नमेंट ने अपना शेयर एकदम ही ख़त्म कर दिया और कंपनी को कम्प्लीटली प्राइवेट कर दिया। तो नाइन्थ प्लान में ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा हुई थी। और नाइन्थ प्लान को जो अनसक्सेसफुल मानते हैं, कई रीज़न इसके में। एक रीज़न ये भी है कि जो रिसेशन आया था यू एस ए का, हाउसिंग बोर्ड का जो रिसेशन था, सभी लोग जानते हैं। तो हाउसिंग बोर्ड का जो रिसेशन हुआ था, अगर वो पूरे वर्ल्ड पे अफेक्ट डाला था तो भारत पे भी उसका अफेक्ट हुआ। और जो भारत में जो कंपनियां प्रोडक्शन वगैरह कर रही थी, अमेरिकन कंपनीज, उन्होंने भी अपना प्रोडक्शन कम कर दिया। उनके पास कैपिटल ही नहीं था, उनके पास पैसा ही नहीं था। और जो उनको लॉस हुआ था लोन्स की वजह से, कई जो बैंक्स हैं वो बैंकरप्ट बैंकरप्ट हो चुके थे। तो कई सारी कंपनियां, अमेरिकन कंपनियां बिल्कुल अनस्टेबल हो चुकी थी और भारत को बहुत ज़्यादा लॉस हुआ था। I T sector वगैरह भी जो है उस वक्त दो हज़ार में बहुत अच्छा नहीं चल रहा था, इसलिए इस तरह का ग्रोथ रेट देखने को मिला था। चलिए अब डिस्कस करते हैं टेंथ और इलेवेंथ प्लान। टेंथ प्लान जो है वो दो हज़ार दो से दो हज़ार सात तक चला था। इसमें सरकार चेंज हो गई थी, सभी लोग को पता है यू पी ए की सरकार आ गई थी फिर। तो कॉम्प्रहेंसिव इनपुट आउटपुट मॉडल को अपनाया गया था। और दो हज़ार पाँच जब यू पी ए की गवर्नमेंट आ गई तो दो हज़ार पाँच में और दो हज़ार छह में कुछ ऐसी स्कीम्स आई थी, ये आप हम लोग को याद रखना है। टेंथ प्लान से रिलेटेड सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो जननी सुरक्षा योजना के बारे में पूछा जाता है। और ये जो नरेगा है, NREGA national rural employment guarantee programme, तो ये दोनों क्वेश्चन आप लोग को बहुत बार आता है कि कब नरेगा लॉन्च हुआ, तो दो हज़ार छह में, और जननी सुरक्षा योजना दो हज़ार पाँच में लॉन्च हुई। भारत निर्माण योजना, इस पर बहुत ज़्यादा काम नहीं हुआ था, तो भारत निर्माण योजना टेंथ प्लान में आई थी, बस आप लोग को इतना याद होना चाहिए। टेंथ प्लान में जो टारगेट ग्रोथ रखा गया था वो आठ पॉइंट एक परसेंट और अचीव कितना हुआ था सात पॉइंट आठ परसेंट। तो एक तरीके से मॉडरेट सक्सेसफुल प्लान हम लोग इसको कह सकते हैं। बहुत ज़्यादा सक्सेस नहीं तो बहुत ख़राब भी इसका परफॉर्मेंस नहीं था। इसके बाद इलेवेंथ प्लान आया दो हज़ार सात से दो हज़ार बारह तक। इसमें जो national rural drinking water programme, गांव-गांव तक पानी पहुंचाना है, और उज्ज्वला योजना दो हज़ार सात में, प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना दो हज़ार दस। अब बहुत लोग उज्ज्वला योजना को कहेंगे उज्ज्वला योजना तो अभी आई है, बट उज्ज्वला योजना जो सबसे पहली उज्ज्वला योजना थी दो हज़ार सात में लॉन्च हुई थी। और प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना ये भी जो है ये दो हज़ार दस में लॉन्च हुई है और ये दोनों के दोनों जो स्कीम्स हैं वो यू पी ए के टाइम में लॉन्च हुई हैं। और अगर हम लोग इलेवेंथ प्लान की बात करें तो एट परसेंट का टारगेट ग्रोथ रखा गया और seven point nine percent achieve किया गया। जिस तरीके से टेंथ में सेवन पॉइंट एट परसेंट तो इलेवेंथ में सेवन पॉइंट नाइन परसेंट। अब अगर हम लोग की फीचर्स की बात करें इलेवेंथ प्लान में तो साक्षर भारत दो हज़ार नौ का जो प्रोग्राम है इसको एक बहुत ही अच्छे तरीके से इम्प्लीमेंट किया गया था। तो ये क्वेश्चन बहुत आता है कि साक्षर भारत दो हज़ार नौ में जो इम्प्लीमेंट हुआ है वो किस प्लान में आता है। तो आप लोग अगर प्लान्स की डेट्स याद रहती हैं तो आप लोग इजीली बता सकते हैं कि इलेवेंथ प्लान में आता है। फिर अगर हम लोग बात करें जो हमारा लास्ट प्लान है ट्वेल्थ प्लान, ये दो हज़ार बारह से दो हज़ार सत्रह तक इम्प्लीमेंट हुआ। अब दो हज़ार बारह से दो हज़ार सत्रह तक ये प्लान इम्प्लीमेंट हुआ, ये हमारा लास्ट प्लान था। इसमें बहुत सारी चीज़ों को इम्प्लीमेंट किया गया है और बहुत सारी स्कीम्स को आपको याद रखना है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सभी स्कीम्स अभी तक इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये हमारे लास्ट प्लान की स्कीम्स हैं। तो एक एक सभी स्कीम्स को आप लोग याद रखिए। डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र, किसानों को डायरेक्टली खाते में पैसा पहुंचाना, जो उनके लिए जन धन योजना अकाउंट खोला गया था। फिर इसमें स्वच्छ भारत अभियान दो हज़ार चौदह में मोदी जी आते ही सबसे पहले स्वच्छ भारत अभियान लॉन्च किए थे। फिर स्किल इंडिया, स्किल इंडिया जो है वो दो हज़ार पंद्रह में लॉन्च किया गया। फिर पी एम उज्ज्वला योजना ये दो हज़ार सोलह में लॉन्च हुआ। जिस तरीके से उज्ज्वला योजना भी हम लोगों ने पीछे पढ़ा दो हज़ार सात में, उज्ज्वला योजना का ही एक्सटेंडेड पार्ट पी एम उज्ज्वला योजना ये दो हज़ार सोलह में लॉन्च हुआ। फिर पी एम आवास योजना, जैसे इंदिरा गांधी योजना थी, इंदिरा गांधी आवास योजना, उसी का नाम बदल के पी एम आवास योजना कर दिया गया और कुछ उसमें अलग से नहीं किया गया। इसमें एक टारगेट ये भी रखा गया कि बहुत सारे घर जो है वो दो हज़ार बाईस तक बनाने हैं, तो दो हज़ार चौदह में पी एम आवास योजना लॉन्च की गई। फिर है Ustad, upgradation of skill and training in ancestral arts craft for development. जो भी मतलब पूर्वजों की जो भी आर्ट जो लोग बनाते हैं तो उन लोग को इकोनॉमिक सहायता दी जाए ताकि भारत में छोटी छोटी जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज है उनका जो ग्रोथ है वो हो सके, क्योंकि कोई भी इकोनॉमी जो सस्टेन करती है वो अपने स्मॉल स्केल इंडस्ट्री से ही सस्टेन करती है। तो उस्ताद योजना इसी के लिए लॉन्च की गई है। यू उत्तर प्रदेश में अगर आप लोग देखेंगे तो हर एक ज़िले में हर एक जो है ऐसी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को चुना जाता है और उसके लिए एक नारा भी दिया गया है कि हर ज़िले में एक रोजगार मतलब ऐसा होगा, एक उसका अपना खुद का ऐसी पहचान होगी। तो इस तरीके के उत्तर प्रदेश में उस्ताद योजना को बहुत अच्छी तरीके से लॉन्च किया गया है। फिर दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय योजना, अंत्योदय योजना पहले भी आई थी जब हम लोग गरीबी हटाओ आंदोलन जब हम लोग फिफ्थ प्लान में बात कर रहे थे, तो उसी का एक्सटेंडेड पार्ट है दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय योजना, ये दो हज़ार चौदह में लॉन्च की गई है। ये सभी स्कीम्स आप लोग को याद रखना है। फिर इसमें एक बात सबसे ज़्यादा आप लोग देखें कि आज तक का मोस्ट जो सबसे हाईएस्ट ग्रोथ रेट इंडिया ने अचीव किया है वो क्या है ट्वेल्थ प्लान में। टारगेट ग्रोथ रखा गया था एट परसेंट और अचीव किया गया था एट पॉइंट टू परसेंट। तो एक तरीके से हाईएस्ट ग्रोथ अगर पूछा जाए किस में अचीव किया गया है तो वो किया गया है ट्वेल्थ प्लान में। अब अगर की फीचर्स की बात करें तो मेक इन इंडिया कैंपेन दो हज़ार चौदह में जो लॉन्च हुआ, ये एक नया टाइप का अपना कैंपेन था कि भारत में आके कंपनियां अपना सामान बनाएं ताकि यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट जनरेशन और रेवेन्यू और रेवेन्यू जनरेशन जो है वो इंडियन गवर्नमेंट को हो। एक तरीके से प्राइवेट कंपनी को बुलाने का एक तरीका था। और पी एम कौशल विकास योजना जो दो हज़ार पंद्रह में लॉन्च हुई है, ये सभी एक बड़ी स्कीम्स है जिनको बहुत अच्छे तरीके से लॉन्च किया गया है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं Meta Marketing की। देखिए इसके पहले जब मैंने आपको मार्केटिंग का इंट्रोडक्शन दिया था तो मैंने निश मार्केटिंग और रिलेशनशिप मार्केटिंग के बारे में बहुत अच्छे से बताया था कि निश मार्केटिंग क्या होती है। निश मार्केटिंग में हम लोग एक पर्टिकुलर सेगमेंट को, पर्टिकुलर सेगमेंट ऑफ कस्टमर को हम लोग टारगेट करते हैं, या तो पर्टिकुलर सेगमेंट ऑफ प्रोडक्ट को हम लोग स्पेशलाइजेशन उसमें हासिल करते हैं। हम लोग ये डिसाइड करते हैं कि हम लोग को इसी चीज़ पे काम करना है, वो होता है निश मार्केटिंग। और रिलेशनशिप मार्केटिंग होती है जब कोई भी कंपनी पहले आपसे रिलेशंस बनाती है, उसके बाद अपने प्रोडक्ट को बेचती है। पहले आपको अपने प्रोडक्ट पे विश्वास दिलाती है आपसे रिलेशंस बना के, और उसके बाद धीरे धीरे वो अपने प्रोडक्ट को बेचती जाती है, तो वो होता है रिलेशनशिप मार्केटिंग। उस वक्त मैंने आपको बताया था कि जितनी भी मार्केटिंग हम लोग आगे पढ़ेंगे वो सभी निश मार्केटिंग या रिलेशनशिप मार्केटिंग के ही या तो सबसेट होती हैं या तो डायरेक्टली उनसे रिलेटेड होती हैं। तो अभी जितने भी हम लोग मार्केटिंग पढ़ने वाले हैं आज के वीडियो में, meta marketing, mega mass marketing, outbound marketing, inbound marketing, ये सभी, ये दोनों जो हमारे मार्केटिंग टाइप है इससे रिलेटेड है या तो इसके सबसेट हैं। तो सबसे पहले हम लोग पढ़े हैं Meta Marketing को। मेटा जो शब्द है आप लोगों ने कई बार सुना होगा बहुत जगह, जैसे कि मेटा टैग्स का आप लोगों ने नाम सुना होगा सी आर एम में। जब हम लोग कोई भी वेबसाइट बनाते हैं सी आर एम बेस्ड, तो हम लोग उसमें मेटा टैग्स यूज़ करते हैं कि ईजिली पता चल सके कि वो वेबसाइट किस तरीके से काम कर रही है और अपने कस्टमर्स को हम लोग सेगमेंट के टाइप से ढूंढ सकें। तो मेटा का जो मतलब होता है वो होता है स्पेशलाइजेशन, एक खास टाइप का कोई भी चीज़ जो एक पर्टिकुलर स्पेशलाइज्ड काम के लिए बनाई जाए। तो Meta Marketing भी ऐसी है, किसी खास चीज़ के लिए अगर हम लोग अपने मार्केटिंग को डिज़ाइन करेंगे या किसी मार्केट को डिज़ाइन करेंगे तो उसको हम लोग कहेंगे मेटा मार्केट, और वहाँ पे जो भी मार्केटिंग होगी उसको हम लोग कहेंगे Meta Marketing. सबसे पहले Meta Marketing शब्द जो है वो ई जे केली ने क्वाइन किया था। सबसे पहला इस्तेमाल ई जे केली के द्वारा किया गया था। और मेटा मार्केट एक ऐसी जगह है जहाँ पे एक खास पर्पस के लिए सभी बायर और सेलर्स इकट्ठा होते हैं। जैसे कि आप मान के चलिए कि एक ऐसी मंडी है जहां पे सब्जियां बिकती हैं, या फिर ऐसा कोई फूड कॉर्नर, आप आजकल शहरों में खास ऐसा कॉन्सेप्ट आने लगा है कि फूड की जितनी भी दुकान है, फास्ट फूड की जितनी भी दुकान है वो एक साइड रहेंगी, इंडियन फूड की एक साइड रहेंगी, चाइनीज़ फूड की एक साइड एक साइड रहेंगी। तो इस तरीके के जो मार्केट आज के समय में बन रहे हैं, सबसे एडवांस्ड मार्केट, ये एक मेटा मार्केट है। यहाँ पे जो भी बायर्स होंगे वो उसी टाइप की चीज़ों को खरीदने के लिए जाएंगे और जो भी सेलर्स हैं वो सेम वही चीज़ बेचने आएंगे जो वहाँ पे बायर्स खरीदने आते हैं। तो यहाँ पे टाइम जो है वो लोगों का बच जाता है ना, तो बायर्स को बताना पड़ता है कि आपको कौन सा सामान खरीदना चाहिए, किस तरीके की चीज़ें देखिए हमारे आइए, ये देखिए इस तरह का प्रोडक्ट हम रखते हैं। ये सब चीज़ों में बायर्स जो है वो अपना टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। उनको पता होता है कि मैं इसी चीज़ के लिए जा रहा हूँ, मैं यही चीज़ खरीदूंगा, और सेलर्स का पूरा टाइम बचता है इसमें। इससे क्या होता है, रेवेन्यू जनरेशन और टाइम मैनेजमेंट बहुत अच्छा हो जाता है। प्लस जब आपको पता होता है कि हमारी डिमांड यहाँ पे जनरेट होगी, तो डिमांड और सप्लाई का जो गैप है उसको बहुत ही ईजी तरीके से मेंटेन किया जा सकता है। और एग्जाम्पल अगर आप लोग देखें कि जैसे कि आप मेडिसिन कॉर्नर देखते हैं, कोई एक जो कॉर्नर वहाँ पे सिर्फ हर तरीके की मेडिसिन मिलती है, आयुर्वेदिक मेडिसिन, एलोपैथ की मेडिसिन, जो होम्योपैथ होती है उसकी मेडिसिन, प्लस अलग अलग जो और भी चीज़ें हैं जो हेल्थ से रिलेटेड होती हैं, वो सारी चीज़ें अगर वहाँ पे मिलती हैं तो हम लोग उसको हेल्थ कॉर्नर कहते हैं। जिसको भी हेल्थ से रिलेटेड कोई भी चीज़ चाहिए वो वहाँ पहुँच जाएगा, उसका काम आसान हो जाएगा, उसको उसका सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो इससे क्या है, दोनों जन का फ़ायदा है। तो ये इस टाइप के मार्केट बनना स्टार्ट हुए अभी रिसेंटली। आज के समय हम लोग देखें तो meta market most advance form of market है जो बहुत ही अच्छे तरीके से काम कर रहा है। अब मेटा मार्केट के अगर हम लोग और बातें करें तो ये एक ऐसे वेब को, प्रोडक्ट के वेब को अपने पास रखता है। मतलब अगर आप एक प्रोडक्ट वहाँ पे खरीदने जाते हैं तो आप सपोज हेल्थ से रिलेटेड कोई प्रोडक्ट खरीदने गए तो वहाँ पे इतने सारे हेल्थ के प्रोडक्ट होंगे कि आप कोई ना कोई प्रोडक्ट खरीद के आओगे ही आओगे। वहाँ पे सामान जो है बिकने की चांसेस बहुत ही मतलब हाई होती हैं। ऐसा नहीं होता कि आपका सामान ना बिके, मतलब यहाँ पे सेल्स भी हाई होती है और जो हमारा रेवेन्यू है वो ऑटोमेटिकली हाई हो जाता है। जब सेल्स हाई होती है तो जो हमारे जो शॉपकीपर्स हैं या जो भी हमारे बिजनेसमैन हैं उनका रेवेन्यू बढ़ने लगता है। तो ये एक बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है। इस तरह के कॉन्सेप्ट को अब बनाया जा रहा है। और भी अगर आप लोग एग्जाम्पल देखें, कुछ और एग्जाम्पल, जैसे कि अगर आप कहीं पे कार खरीदने जा रहे हैं तो अगर आपको कार से रिलेटेड वहाँ पे उसके स्पेयर पार्ट्स मिल जाते हैं, वहाँ पे आपको पेट्रोल पंप मिल जाता है, जहाँ पे कार होगा उसी के बगल में पेट्रोल पंप बनाया जाता है।
तो कार के शोरूम के बगल में पेट्रोल पंप बनाते हैं, क्योंकि वो जानते हैं यहाँ लोग कार खरीदने आएंगे तो टेस्ट ड्राइव के लिए इसमें तेल भराएंगे भराएंगे तो उनका तेल ऑटोमेटिकली बिकेगा। प्लस जो लोग वहाँ पे तेल भराने आते हैं, अगर वो शोरूम के कार को देखते हैं तो कार वाले की बिक्री होती है। तो इससे क्या होता है, जो जो उनको सामान खरीदने के लिए इन्फ्लुएंस होना चाहिए वो ईजिली हो जाते हैं। जो बाइंग पैटर्न है, सी आर एम में आप लोग पढ़ेंगे, समी सर आपको बिल्कुल पढ़ाएंगे कि जो बाइंग पैटर्न होता है वो किस तरीके से कंज्यूमर को इन्फ्लुएंस करता है। तो वो सारी चीज़ें मेटा मार्केट में बहुत अच्छे तरीके से अचीव होती हैं। जैसे और भी अगर आप लोग कार खरीदने गए तो आप लोग वहाँ इंश्योरेंस वगैरह मिल जाता है, आपको लोन चाहिए कार खरीदने का तो ईजिली वहाँ पे फाइनेंस करने वाली कंपनियाँ वहाँ पे सब कुछ बनी रहती हैं। तो इस तरह के मैकेनिकल रिव्यू सब कुछ वहाँ पे अवेलेबल होगा, हर एक चीज़ अवेलेबल होगी, बस आप वहाँ चले जाइए, आपको उसका सोल्यूशन वहाँ पे मिल जाएगा। इसी तरीके से जो वेडिंग प्लानर डिज़ाइनर होते हैं, जो शादियाँ वगैरह कराते हैं, तो आप उनके पास पहुँचिए, आपको सब कुछ बता देंगे कि आपको हिंदू रीति रिवाज से शादी करनी है तो ये ये चीज़ें हमारे पास हैं, आपको इस्लाम के हिसाब से शादी करनी है तो ये चीज़ें हैं, आपको खाने का ऑर्डर देना है, कैटरिंग वगैरह हम सब कुछ मैनेज करेंगे, आपकी ड्रेस को भी हम लोग डिज़ाइन कर देंगे, आपका हनीमून पैकेज तक हम लोग डिज़ाइन कर देंगे, और उसके बाद भी जो भी चीज़ें शादी वगैरह में कम पड़ेंगे हम लोग ईज़िली अरेंज कर देंगे, और जो मैरिज हॉल वगैरह हम लोग खुद बुक कर देंगे। तो ये सारी चीज़ें वो लोग खुद कर देते हैं। तो आप अगर वहाँ पे जाते हैं तो आपको सॉल्यूशन हंड्रेड परसेंट मिल जाता है। तो ये मोस्ट एफिशिएंट मार्केट बन जाता है। यहाँ पे अगर आप अपना इनपुट देते हैं तो आपको प्रॉपरली आउटपुट मिलता है। और यहाँ पे सेल्स और मार्केटिंग बिल्कुल हाई पीक पे चलती है, कभी भी लो नहीं जाएगी। इसलिए मेटा मार्केट का जो कॉन्सेप्ट है वो अभी रिसेंटली इंट्रोड्यूस हुआ है और ये बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है। इसको आप लोग को ऐसे ही समझ के चलना है कि जब बायर्स और जो हमारे सेलर्स हैं वो एक जगह इकट्ठा होते हैं कॉमन पर्पस के लिए, तो उसको हम लोग कहते हैं मेटा मार्केट। चलिए अब समझते हैं हम लोग Mega Marketing को। Mega Marketing जो कॉन्सेप्ट है ये है एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो एक थर्ड पार्टी को इन्वॉल्व करता है अपने मार्केटिंग के लिए। सबसे पहले इस टर्म को कॉइन किया था फिलिप कॉटलर ने। फिलिप कॉटलर मार्केटिंग के सबसे ज़्यादा कॉन्सेप्ट को दिए हैं। सो जो Mega Marketing का कॉन्सेप्ट है ये भी फिलिप कॉटलर के द्वारा दिया गया है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। जैसे अभी हम लोग ने पीछे बात की, ईजे केली ने जो हमारा Meta Marketing का कॉन्सेप्ट है उसको दिया था, उसी तरह से Mega Marketing का कॉन्सेप्ट दिया है फिलिप कॉटलर ने।
अब इसका जो कॉन्सेप्ट ये ये कहता है कि अगर हमको मार्केटिंग करनी है तो ये ज़रूरी नहीं है कि हम अपने प्राइस पे ज़्यादा ध्यान दें। हम अगर प्राइस को सस्ता करेंगे तो भी हम उतना ज़्यादा रेवेन्यू नहीं जनरेट कर पाते। अगर हम लोग उसको अपने ब्रांड के हिसाब से रखेंगे तो भी जो है हमारी जो सेल्स है वो उतना नहीं बिकती है। हमको ज़्यादा ये ध्यान देना चाहिए कि सोसाइटी में जिन लोगों का दबदबा है या जिन लोगों का अफेक्ट है उनसे हम अपनी मार्केटिंग करवाएं। जैसे मान के चलिए कोई एक ऐसे मॉडल या ऐसे जो एडवर्टाइजमेंट में आप लोग देखते हैं, हर एक एड में बड़े बड़े ब्रांड एम्बेसडर बनाए जाते हैं। तो जो भी कंपनी अपने कंपनी का ब्रांड एम्बेसडर बनाती है वो इस्तेमाल करती है Mega Marketing को। जैसे आप लोग पतंजलि के बारे में जानते होंगे कि रामदेव जी जो हैं वो सभी जो पॉलिटिशियंस हैं उनको अपने अलग अलग जो फंक्शंस होते हैं, इवेंट्स होते हैं, उसमें बुलाते रहते हैं और अलग अलग प्रोडक्ट के बारे में बताते हैं उनको। तो वहाँ से क्या होता है, जब वो अगर सपोज नरेंद्र मोदी जी ने जो पतंजलि का है वो कोई ऐसा हर्बल प्रोडक्ट है जो कह दिया कि ये इस्तेमाल करने से जो देश में है वो काफ़ी स्वदेशी आंदोलन तेज़ी से होगा और हम लोग जो है इससे बहुत सारा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। अगर इस तरह की बातें कर दी तो मोदी जी के जितने भी फॉलोवर हैं वो रामदेव जी का वो प्रोडक्ट खरीदेंगे। तो Mega Marketing का कॉन्सेप्ट यही कहता है। Mega Marketing कहता है कि एक थर्ड पार्टी को इन्वॉल्व करो जो आपके ट्रांजैक्शन को इन्फ्लुएंस कर सके या दूसरे के ट्रांजैक्शन को ब्लॉक कर सके। तो अगर आपके ट्रांजैक्शन को इन्फ्लुएंस करती है, आपका रेवेन्यू बढ़ा देती है, तो थर्ड पार्टी को आप डायरेक्टली पेमेंट करो या उनको कुछ ऐसी चीज़ें ऑफर करो कि वो आपसे जुड़े रहे, उनसे एक रिलेशनशिप मार्केटिंग स्टेब्लिश करो। तो जैसे हम मैंने आपको पहले ही बताया था कि निश और रिलेशनशिप मार्केटिंग में ही सारी चीज़ें आती हैं। तो Mega Marketing एक टाइप की रिलेशनशिप मार्केटिंग है और Meta Marketing क्या है, वो निश मार्केटिंग है। वो पर्टिकुलर जगह पे हम लोग पर्टिकुलर सेगमेंट ऑफ जो हमारे कस्टमर है उनको हम लोग टारगेट करते हैं। तो Mega Marketing आप लोग को इस तरह समझ में आए होगी। अब देखिए Mega Marketing में दो ऐसे पी का इस्तेमाल किया जाता है जिससे थर्ड पार्टी को हम लोग चुनते हैं। पहला पी होता है पब्लिक रिलेशन, ऐसी बॉडीज जिनकी पब्लिक रिलेशन हो, जैसे कि आप जो लेबर यूनियंस होते हैं उनके भी पब्लिक रिलेशन होंगे, जो हमारे स्पिरिचुअल संस्थाएं होती हैं वहाँ पे बहुत ज़्यादा पब्लिक रिलेशन होता है, उनके बहुत सारे फॉलोअर होते हैं। या इंडस्ट्री, जो बॉलीवुड इंडस्ट्री में आप लोग देखें तो जो लोग वहाँ पे अच्छा काम करें उनका भी पब्लिक रिलेशन अच्छा होता है। तो या तो उन लोग से हम लोग मार्केटिंग करवाते हैं या तो जिसके पास पावर है पॉलिटिशियंस, उन लोग से कराते हैं। तो इससे क्या होता है, सोसाइटी में हम लोग डायरेक्टली अपने ब्रांड को एक ही बार में हम लोग पुश कर सकते हैं। हमारा ब्रांड एक ही बार में इस्टेब्लिश होने लगता है, क्योंकि जो वेल इस्टेब्लिश लोग हैं, जो पावर में है, जिनका पब्लिक रिलेशन है, अगर वो हमारे प्रोडक्ट को इस्तेमाल करते हैं तो बाकी लोग भी जो उनको फॉलो करते हैं वो लोग करने लगते हैं। यही क्वेश्चन एग्जाम्स में ज़्यादा आता है कि two piece of mega marketing क्या है, तो आप लोग को ध्यान रखना है पब्लिक रिलेशन और पावर दोनों टू पीस में आता है। और अगर हम लोग एक एग्जाम्पल देखें Mega Marketing का, जो सबसे बड़ा एग्जाम्पल माना जाता है, तो जिस तरीके से पेप्सी, कोको कोला, नेस्ले ये सब जब इंडिया में आई थी तो जितने भी पॉलिटिशियंस के इवेंट होते थे हर जगह आपको इस ये ड्रिंक्स दिखती होंगी, और ये ड्रिंक्स वहाँ पे फ्री में सर्व की जाती थी सभी लोगों को। नेस्ले भी अपनी कॉफ़ीज फ्री में सर्व करता था। तो जब लोग वहाँ पे देखते थे कि जो भी हमारे जिनको हम लोग फॉलो करते हैं वो नेस्ले की कॉफ़ी पी रहे हैं, वो पेप्सी पी रहे हैं, वो कोका कोला पी रहे हैं, तो जो बाकी उनके फॉलोवर है वो भी उनको फॉलो करने लगे, वो भी उन प्रोडक्ट्स को खरीदने लगे। तो Mega Marketing इसी चीज़ का इस्तेमाल करता है, फ्री बीज देता है, फ्री में जो पॉलिटिशियंस हैं या हमारे पब्लिक रिलेशनशिप रखने वाले लोग हैं उनको इस तरह के प्रोडक्ट फ्री में देता है, ताकि बाकी लोग देख के उनको उनके प्रोडक्ट की जो सेल्स है वो बढ़ा सकें। देखिए अब नेक्स्ट है mass marketing. Mass marketing, mass आप सभी लोग जानते होंगे, जब हम लोग लार्जर पोर्शन की बात बात करते हैं तो उसको हम लोग कहते हैं मास। तो यहाँ भी जो Mass Marketing है वो भी सेम इसी तरीके की है। जैसे मैंने आपको निश मार्केटिंग में बताया था, किसी एक पर्टिकुलर सेगमेंट के अगर कस्टमर को हम लोग टारगेट करेंगे तो वो होता है निश मार्केटिंग। जो Mass Marketing है वो निश मार्केटिंग का जस्ट अपोजिट है। मतलब mass marketing plus niche marketing ये होगा हंड्रेड परसेंट कस्टमर, मतलब जो इनका यूनियन है वो हो जाएगा हंड्रेड परसेंट कस्टमर। जो Mass Marketing वो सारे कस्टमर सेगमेंट को टारगेट करता है, अलग अलग कस्टमर सेगमेंट पे ध्यान नहीं देता है। इनका ध्यान ये होता है कि हम सबसे सस्ते में अपने प्रोडक्ट को बना के बेचें जो सभी लोग अफोर्ड कर सकें, और हम हाई सेल्स करें, ना कि हम हाई कॉस्ट पे बेचें और लो सेल करें। तो इस तरीके के जो कॉन्सेप्ट होता है वो आता है Mass Marketing के अंदर। इसमें क्या होता है, होल मार्केट को एक सेगमेंट माना जाता है, सभी लोगों को, ये सबको लेके चलता है। फर्स्ट इमेज में आप लोग देख रहे होंगे सभी लोग को बांध के लेके जा रहे हैं, तो ये जो है सबको लेके चलता है। अब अगर Mass Marketing में सेकंड इमेज में आप लोग समझें तो Mass Marketing हमेशा सीधे चलता है, ना उसको किसी पे ध्यान देना है, ना कहीं भी मुड़ने की जरूरत है। तो जो निश मार्केटिंग वाले वो किसी सेगमेंट की तरफ मुड़ जाएंगे, किसी एक खास गांव पे मुड़ जाएंगे, किसी एक एरिया को टारगेट करेंगे। बट जो Mass Marketing वो सबको लेके चलेगी, वो चलती जाएगी, वो हाईवे वाली है। तो यही जो Mass Marketing का कॉन्सेप्ट है ये बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट माना गया है उन कंपनीज के लिए जो लो प्राइस पे अपने सामान को बेचना चाहती हैं। अब जैसे देखिए अब कोल्ड ड्रिंक से आप लोग एग्जाम्पल देखते होंगे, जो कोल्ड ड्रिंक कंपनीज है वो किसी खास सेगमेंट पे कभी भी टारगेट नहीं करती हैं या किसी खास सीजन पे भी टारगेट नहीं करती। ये अपना प्रचार ऐसे ही बनाएंगे कि जब भी आप उनका एडवर्टाइजमेंट देखते हैं तो आपको कोल्ड ड्रिंक पीने की जो प्यास है वो लगने लगती है, चाहे आप उसको ठंडी में देखें चाहे आप उसको गर्मी में देखें, नो मैटर। कोल्ड ड्रिंक अब जो है वो समर सीजन से बिल्कुल भी रिलेटेड नहीं रह गया है। अब अगर आप लोग इनका एडवर्टाइजमेंट देखें तो टेस्ट the thunder, आप थंडर को टेस्ट करिए, या ओपन हैप्पीनेस कोका कोला का है ओपन हैप्पीनेस। आगे जब मैं आप लोग को ये सब चीज़ें बताऊंगा जो हमारे अलग अलग कंपनीज के जो भी हमारे जो टैग लाइंस हैं उसमें मैं बताऊंगा किस कंपनी का क्या टैग लाइन है। तो कोका कोला का ओपन हैप्पीनेस है, टेस्ट the thunder है थम्स अप का। तो इस तरीके से ये लोग क्या करते हैं, हमेशा बस आपको ये दिखाते हैं कि आप कहीं पे भी रहिए, कभी भी रहिए, इस प्रोडक्ट की ज़रूरत आपको पड़नी है। जब भी आप खुशियां मनाएंगे आपको कोल्ड ड्रिंक पीना चाहिए। इसी तरीके से जो डेयरी मिल्क होता है उसमें होता है कि कुछ खुशियों, कुछ अच्छा होने के पहले कुछ मीठा हो जाए, तो वो क्या है, वो भी एक इसी तरीके का प्रोडक्ट है जो Mass Marketing पे हर एक लोग चॉकलेट खाते हैं, उसमें कोई खास इवेंट तो दिखाया नहीं जाता कि हाँ इसी टाइम आप चॉकलेट खा सकते हैं। जब भी आप खुश रहिए आप चॉकलेट खाइए। तो इंसान बहुत बार खुश होता है, किसी भी सीज़न में खुश होता है, किसी भी टाइम पे वो खुश हो जाता है, तो वो चॉकलेट खा सकता है। तो इस तरीके के एडवर्टाइजमेंट और इस तरीके की जो सोच है उसको लेके Mass Marketing में चला जाता है, किसी खास सेगमेंट पे ध्यान नहीं दिया जाता है, इसीलिए इसको कहा जाता है Mass Marketing. अब Outbound Marketing क्या होता है इसको समझते हैं। देखिए जितने भी हम लोग टीवी पे ऐड देखेंगे, रेडियो पे ऐड देखते हैं, अलग अलग बैनर देखते हैं, पॉलिटिशियन वगैरह के अलग अलग कंपनीज के बैनर्स देखते हैं, जो अलग अलग डिजिटल बोर्ड हम लोग को दिखाई देते हैं, बिल बोर्ड्स वगैरह, न्यूज़पेपर में, मैगजीन में, जितने भी हम लोग ऐड देखते हैं जो भी इंटरनेट से रिलेटेड नहीं है और जो हमको ये डिसाइड नहीं कर पाते जो एड्स कि हमको ये ऐड कहाँ पे दिखाना है, इनका जो टोटल लॉस है वो होता जाता है। एड्स ये लोग छपवाते हैं और रेयरली कोई ऐसा पर्सन होगा जो किसी बोर्ड पे या ऐसा डिस्प्ले बोर्ड है जिन पे इनका ऐड देख रहा होगा, जो वहाँ पे खाली खड़ा होगा वो तो देख सकता है, बट सभी लोग नहीं देखते। तो Outbound Marketing इसी तरीके की मार्केटिंग है जो सिर्फ बाहर ही बाहर सबको टच कर पाती है। मतलब ये आपको ज़बरदस्ती दिखाया जाता है, चाहे आप चाहे आप इसको देखना चाहते हैं चाहे नहीं देखना चाहते, ये कहीं पे भी ऐड चिपका के चले जाएंगे और टीवी वगैरह पे ही आप लोग अपने ऐड चलाते रहते हैं। इससे क्या होता है कि लोग जो हैं इनकी टारगेट ऑडियंस है वो ये लोग डिसाइड नहीं कर पाते, सभी को ऐड दिखाते हैं। तो Outbound Marketing में क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा लॉस होता है रेवेन्यू का। ऐड वगैरह चलाएं जो हम लोग का पैसा खर्च होगा उससे हम लोग को लॉस होगा। तो ऐड चलाने से हम लोग का लॉस होता जा रहा है होता जा रहा है, हम लोग को कोई भी प्रॉफिट नहीं आता है। तो Outbound Marketing इसी तरीके का कॉन्सेप्ट है जो पुराने ज़माने का है। अब इसमें क्या है, ओवर सेचुरेशन हो चुका है और इस तरह की चीज़ें अब चलती नहीं है। आप कहीं पे भी अगर इतना इतने बोर्ड लग चुके हैं कि एक खास बोर्ड पे किसी का ध्यान ही नहीं जाता। तो इसी को हम लोग कहते हैं Outbound Marketing. ये एक तरीके से इसमें अगर आप देखें क्लिक थ्रू रेट अगर किसी डिस्प्ले एड पे आप लोग देखें तो बहुत ही कम आपको दिखाई देगा। जैसे कि यूट्यूब वगैरह पे भी ऐड आता है तो बहुत कम लोग ही उनके एड्स पे क्लिक करते हैं और zero point zero five percent ही जो लोग हैं, मतलब आप zero point zero five percent समझ लीजिए कि कितना कम है। आप वन परसेंट का भी zero point zero five percent है, मतलब उसका भी फाइव परसेंट। तो कितने कम लोग एक ऐड पे क्लिक करते हैं, आप समझ सकते हैं कि ये बहुत ही पुराना मेथड है। इससे क्या होता है कि कोई भी जो हमारा रेवेन्यू है जो हम लोग लगाते हैं, हम लोग कॉस्ट लगाते हैं हमारे एडवर्टाइजमेंट पे, वो पूरा का पूरा लॉस जाता है। तो Outbound Marketing मतलब बाहर हो चुकी है, अब इसको कोई भी नहीं अपनाता है ज़्यादा, नए कॉन्सेप्ट में इस तरह की चीज़ों पर ध्यान नहीं दिया जाता है। अब अगर इसको Outbound Marketing को और अच्छे से समझना है तो आप लोग इसको ऐसे समझिए कि जैसे कि ये इमेज देखिए आप लोग, ये रही हमारी इमेज, एक मिनट, हाँ ये रही वीडियो आउटरीच के बारे में बात कर रहा है। कोई वीडियो इन्होंने बनाया, सपोज यूट्यूब पे एक वीडियो बनाया, अब उसको इन्होंने आपको मेल से भेजा, बहुत कम लोग अपना मेल खोलते हैं, कोल्ड कॉल किया, आपको कॉल किया और बताया कि इस तरीके की चीज़ें हम लोगों ने बनाई, आप देखिए, ईमेल किया आपको, फिर लिंक्डइन पे आपको मेल किया, ट्विटर पे किया, टेक्स्ट मैसेज पे किया, इन पर्सन। तो इन चीज़ों पे लोग एड्स देखना पसंद नहीं करते। यहाँ पे लोग अपने काम के लिए जाते हैं और यहाँ पे लोग एड्स देखना नहीं पसंद करते। तो Outbound Marketing का अगर हम लोग कुछ प्रोस, कुछ फ़ायदे भी देखें तो इसमें रिजल्ट आपको जल्दी मिल सकता है। आपको ये हो सकता है कि हाँ आपने ज़्यादा लोगों को रीच किया है तो आपको रिजल्ट मिल जाए, या आप अपने डाटा को ट्रैक कर सकते हैं कितने लोग क्लिक कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। कंपटीशन भी आपको यहाँ पे कम फेस करना पड़ेगा। लेकिन अगर इसके हम नुकसान की बात करें तो ये मोर एक्सपेंसिव है, इसमें हमारा पैसा ज़्यादा खर्च होगा, ये टाइम कंज्यूमिंग है।
प्लस ये फोर्स फोर्सेस रिलेशनशिप, मतलब ये ज़बरदस्ती के रिलेशनशिप बनाने की कोशिश करता है। अगर हमारा कस्टमर नहीं चाहता है तभी हम उसको ऐड पे ऐड दिखाए रहते हैं और उसका हम लोग सिर्फ फ्रस्ट्रेशन ही उसमें क्रिएट करते हैं और कुछ भी नहीं करते। और इसमें क्या है, गोल सिर्फ सेल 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 रहता है, सिर्फ इसका गोल यही है सेल सेल सेल। इसमें कस्टमर कभी भी सेटिस्फैक्शन को फील नहीं कर पाता, उसको बस ये दिखता है कि आप उसको अपना प्रोडक्ट बेचना चाहते हैं। तो इसको अगर हम लोग और समझेंगे Outbound Marketing को, तो हम लोग को Inbound Marketing से इसको कंपेयर करना चाहिए। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं Inbound Marketing क्या होता है। अब देखिए, Inbound Marketing एक ऐसा नया कॉन्सेप्ट है जो मार्केटर्स में मार्केटर्स हैं उन्होंने ऐसा कॉन्सेप्ट एक बनाया है जिससे हम अपने कंटेंट को इंटरेस्टिंग कंटेंट के साथ मिक्स कर सकें। सपोज आज के समय आप लोग देखते होंगे कि कोई एक मूवी बना रहा है और बीच में वो जो है वो किसी ऐप का प्रचार कर रहा है कि इस विंजो ऐप को इंस्टॉल करो या इसको इंस्टॉल करो तो आपको इससे क्या होगा, इतना बोनस मिलेगा, आप ये गेम खेल सकते हैं, आपको इतना पैसा मिलता है। तो ये क्या होता है, एक इंटरेस्टिंग कंटेंट के साथ अपने कंटेंट को मिक्स करता है जिससे कस्टमर उस पर विश्वास कर सके। और जब हम उसको वो चीज़ें दिखा दिखाते हैं तो वो उस वक्त या तो खुश रहता है या तो ऐसे इमोशंस में रहता है जिससे उस पर अफेक्ट हमारे ऐड का ज़्यादा पड़े। तो जैसे आप कॉमेडी वाले वीडियोस देखते होंगे यूट्यूब पे, वो लोग किसी न किसी ऐप का हमेशा प्रचार करते रहते हैं। तो इस तरीके की चीज़ें जो लाई गई हैं अब ये Inbound Marketing में आती हैं। किसी चीज़ के इन में किसी चीज़ के साथ इन चीज़ों को दिखाया जाता है, ये अकेले कभी भी नहीं बनाई जाती, किसी चीज़ के साथ इनको मिक्स करके दिखाया जाता है ताकि जो हमारा व्यूअर है उस पर अफेक्ट ज़्यादा पड़े। अब देखिए Inbound Marketing जो है ये एक तरीके इनडायरेक्ट मार्केटिंग है। अब इसको डायरेक्टली तो हम लोग दिखाते नहीं, किसी वीडियो के साथ मिक्स करके दिखाते हैं। और यहाँ पे नोट यहाँ पे जो है वो सेल्स पिच कभी भी नोट नोटिसेबल नहीं रहेगी, मतलब आपको अचानक से बहुत ज़्यादा हाई सेल्स देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन ये रहता है कि आपको धीरे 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 ओवर the time आपका जो प्रोडक्ट है वो इंक्रीज होता हुआ दिखेगा। लेकिन Outbound Marketing में आपको फास्ट रिस्पॉन्स सबसे पहले ही दिख जाता था, लेकिन Inbound Marketing में धीरे धीरे इफेक्ट पड़ता है, धीरे धीरे लोग खुश होते हैं, धीरे धीरे हम लोग रिलेशनशिप बनाते हैं। तो Inbound Marketing एक तरीके से रिलेशनशिप मार्केटिंग में आती है, और जो Outbound Marketing है वो टारगेट करना चाहती है अपने कस्टमर को, लेकिन कर नहीं पाती। तो वो निश मार्केटिंग का एक पार्ट है Outbound Marketing, और Inbound Marketing हम लोग को रिलेशनशिप मार्केटिंग की तरफ ढकेलता है। ये दोनों चीज़ों को आप लोग आप लोग अगर समझें तो एक बात इतना समझ गए होंगे कि Inbound Marketing ज़्यादा अच्छा है Outbound Marketing से। ये ब्रांड में लोगों का जो इंगेजमेंट है वो बढ़ाता है और धीरे धीरे जो है लोग ब्रांड में विश्वास करने लगते हैं, उनके अंदर एक इल्यूजन आता है जिससे वो लोग ये समझते हैं कि हाँ ये जो ब्रांड है वो अच्छा है, ये अच्छे जगह पे अपना ऐड दिखा रहा है और हम लोग कोई ज़्यादा डिस्टर्बेंस भी नहीं क्रिएट कर रहा। तो इस तरीके से क्या होता है, ब्रांड में लोगों का एंगेजमेंट बढ़ता है और Inbound Marketing को ज़्यादा बेहतर माना जाता है। चलिए I hope जितने भी कॉन्सेप्ट आज के क्लास में मैंने कवर कराए हैं इन सभी कॉन्सेप्ट को आप लोग ध्यान से समझ गए होंगे। इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस बनेंगे आप लोग को ईजिली बन जाएंगे। हम मैं जो भी टॉपिक्स आपको करा रहा हूँ ये एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। बार बार आप इनको रिवाइज करिए, पीडीएफ्स को पढ़िए। पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। कोई भी डाउट अगर इस लेक्चर से होता है तो आप लोग टेलीग्राम चैनल पे या कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you for watching today's video. मिलते हैं हम लोग हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।